गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर लक्ष्मी तिवारी, हिंदी विभाग, Marwari College Ranchi. बच्चों, मैंने आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ का हिंदी कोर बी को पढ़ा रही थी और आज हमारा यह पार्ट हिंदी कोर बी का जो पार्ट है समाप्त होता है। इसमें पद और गद हम लोगों को पढ़ना था और कुछ कुछ अंश व्याकरण का था, तो पद और गद समाप्त हो चुका। और आज मैं आप लोगों को थोड़ा व्याकरण के बारे में बता दूं। व्याकरण में पहले जान लें कि हम लोगों को क्या पढ़ना था। हम मैंने पहले भी आप लोगों को बता चुकी थी, संक्षेपण, जिसको कि हम लोग सार लेखन भी कहते हैं, संक्षेपण या सार लेखन, और शब्द रूप, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, समास, उपसर्ग, प्रत्यय वगैरह हम लोगों को पढ़ना था। तो हम लोग आज थोड़ा देखते हैं संक्षेपण, कि संक्षेपण है क्या या सार लेखन यह है क्या, और इसे हम लोग कैसे करते हैं, कैसे हम लोग इसको लिखते हैं, कैसे संक्षेपण करते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे मुहावरा और लोकोक्ति। कभी कभी बच्चे कभी कभी हम लोग देखते हैं कि मुहावरा और लोकोक्ति में आ, क्या अंतर है, इस टाइप का प्रश्न आता है, या मुहावरा का एग्जाम्पल दे दिया जाता है, उसका अर्थ पूछा जाता है। तो पहले हम लोग देख लें संक्षेपण, उसके बाद हम लोग मुहावरा लोकोक्ति पर चर्चा करेंगे। संक्षेपण जैसा कि शीर्षक से ही स्पष्ट होता है, संक्षेपण यानी संक्षेप करना, छोटा करना, संक्षेप में लिखना। किसी लंबी चौड़ी बात को संक्षेप में या थोड़े में कहना ही संक्षेपण है। इसमें अप्रासंगिक, असंबद्ध एवं अनावश्यक बातों को छोड़कर मतलब की बात, यानी जो आवश्यक बात है, ग्रहण की जाती है और उसे अपने शब्दों में कह दिया जाता है, यानी उसे लिख दिया जाता है। संक्षेपण को ही सारांश लेखन या सार लेखन का नाम भी दिया गया है। मूल गद्यांश के संक्षेपण का अनुपात सामान्यतः एक और तीन का होता है, यानी एक तिहाई होता है। जो हमारा सार हुआ वो हमारा एक तिहाई हुआ। संक्षेपण को पढ़ते ही मूल गद्यांश की सारी बातें आसानी से समझ में आ जाती है और इसी में संक्षेपण की सार्थकता भी है।
तो इस संक्षेपण का लिखने समय, यानी जब हम लोग संक्षेपण करते हैं तो कुछ बातें ध्यान देने योग्य हैं, जैसे कि एकाग्रचित होकर मूल गद्यांश को सावधानी से पढ़ें। या बच्चों, इसको हम लोग ऐसे भी कि जो हमारा गद्यांश है उसको एकाग्रचित होकर पढ़ें और भाव या विचार को समझ में न आए तो मूल गद्यांश को दो या तीन बार पढ़ें। यदि एक बार पढ़ने के बाद लगे कि नहीं, बहुत थोड़ा कठिन है, तो उसको दो या तीन बार पढ़ें तो फिर आसानी से समझ में आ जाती है और जो मूल भाव है यह हमारे मन मस्तिष्क में छा जाता है और फिर वह संक्षेपण तैयार किया कर, किया जाता है। दूसरा है, मूल गद्यांश का अर्थ ग्रहण कर लेने के पश्चात उसके महत्वपूर्ण शब्दों, अंशों, वाक्यांशों को चिन्हित कर लें। यानी पढ़, पढ़ते वक्त जो हमें महत्वपूर्ण शब्द लगे या वाक्य लगे उसको हम लोग अंडरलाइन कर लें। उसके बाद अपनी ओर से किसी प्रकार का परिवर्तन न करें, यानी अपनी से कोई बात को उसमें न जोड़ें। जो हमारा गद्यांश दिया हुआ है उस उसी को पढ़कर उसी से लिखना है, अपने से उसमें जोड़ करके नहीं लिखना है। मूल गद्यांश में चिन्हित शब्दों और वाक्यांशों के एक रूपरेखा तैयार कर लें तथा उसके भावों और विचारों को क्रम को भी बनाए रखें। जब संक्षेपण की भाषा में व्याकरण की अशुद्धि पर भी ध्यान देना होता है, यानी कि व्याकरण की अशुद्धि न हो। संक्षेपण की भावों और विचारों के अनुकूल एक शीर्षक दे, यानी मूल गद्यांश को पढ़ करके जैसा उसमें भाव है, जैसा उसमें विचार है, यानी जो बात कही गई है उसको बार बार पढ़ने के बाद उसका शीर्षक उभरता है, यानी कि और उचित शीर्षक दें। ठीक है, तो और उसके बाद हम देखते हैं मुहावरा और लोकोक्ति। कभी-कभी दोनों में अंतर पूछ दिया जाता है या एग्जाम्पल दे करके उसका अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कहा जाता है। तो पहले हम लोग जाने कि मुहावरा है क्या, लोकोक्ति क्या है क्या, या फिर उसमें अंतर क्या है। उसके बाद फिर हम लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो बच्चे ध्यानपूर्वक सुने। मुहावरा ऐसे वाक्यांश जिनसे सामान्य अर्थ की जगह किसी विशेष अर्थ का बोध हो, यानी ज्ञान हो, वह मुहावरा कहलाते हैं।
जैसे कि मान लीजिए अंगूठा दिखाना, यानी इनकार करना। जब हम मान लीजिए एग्जाम्पल है कि अंगूठा दिखाना, उसका अर्थ बताइए, तो जब हम ये समझेंगे तभी तो उसका अर्थ लिखेंगे। जब मैंने अपने मित्र से सहायता मांगी तो उसने अंगूठा दिखाकर चल दिया, ये हमारा हो गया मुहावरा। उसी तरह से लोकोक्ति, यानी लोकोक्ति का संधि विच्छेद क्या हो? लोक जोड़ उक्ति। लोकोक्ति भूतकाल का लोक अनुभव लिए हुए उक्ति होती है, जिसको कोई हम लोग लोकोक्ति कहते हैं। दोनों में यदि हम लोग अंतर देखें तो मान लीजिए मुहावरा का एग्जाम्पल हम जैसे बताए थे अंगूठा दिखाना यानी कि इनकार कर देना, और इधर हम लोकोक्ति देखते हैं जैसे मान लीजिए अजल गगरी छलकत जाए, यह लोकोक्ति आप लोगों ने भी कभी सुना होगा। अजल गगरी छलकत जाए यानी कम ज्ञान अथवा थोड़े धन वाला व्यक्ति ज्यादा दिखावा करता है। तो बच्चों यहाँ समझ में आ रहा है कि मुहावरा में क्या है और लोकोक्ति में क्या है। अब दोनों का हम लोग अंतर देखते हैं। तो मुहावरा किसी वाक्य का अंश होता है, जबकि लोकोक्ति एक पूर्ण वाक्य होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ हम अभी बताया कि अजल गगरी छलकत जाए, एक पूर्ण वाक्य है, और यहाँ मुहावरा में हम बोले अंगूठा दिखाना, जो कि ये अधूरा है, उसको समझना है। दूसरा है मुहावरे का वाक्य अंश होने के कारण स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता है, जबकि लोकोक्ति का प्रयोग पूर्ण वाक्य होने के कारण स्वतंत्र होता है। तीसरा अंतर है मुहावरे में वाक्य के अनुसार परिवर्तन होता है, जबकि लोकोक्ति में किसी प्रकार का कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो बच्चों आज हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।